हिंसा का समर्थन करते थे कि नहीं, देश की आज़ादी हम हिंसा से ही लेकर रहेंगे। महात्मा गांधी कहते थे कि हम अहिंसा के पुजारी हैं, लेकिन भगत सिंह कहते थे कि नहीं, हिंसा जरूरी है। तो क्या भगत सिंह के आप वंशज हैं, तो क्या आप उनको उस चीज़ को भी सपोर्ट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आप भी कहीं ना कहीं समर्थन दे रहे हैं कि हम भी हिंसा करेंगे अगर हम हमारे मांगों को पूरा नहीं किया गया तो?
देखिए, भगत सिंह जी ने कभी हिंसा का समर्थन नहीं किया, उनको पढ़ना चाहिए। असेंबली में जो बम फेंकने की घटना थी वो केवल ध्यान।
नमस्कार, मैं पुरुषोत्तम कुमार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का GLCC news में। हमारे साथ आज मौजूद हैं यहाँ के राष्ट्रीय प्रवक्ता धर्मेंद्र मलिक जी। धर्मेंद्र मलिक जी से हम आज जानने का प्रयास करेंगे कि आज दो अक्टूबर है, यानी जय जवान जय किसान का जो नारा बुलंद किया जा रहा है अभी KISANANDOLAN में, उस नारे को देने वाले, उस नारे को चरितार्थ करने वाले देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्मदिवस है। इन्हीं बातों पर हम बात करते हुए आज आपसे हम जानना चाहेंगे धर्मेंद्र जी कि जय जवान और जय किसान का नारा देने वाले हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री, उन्होंने तो नारा दे दिया, लेकिन आज किसान भी उस नारे को चरितार्थ कर रहे हैं। तो क्या जो जय जवान और जय किसान का नारा दिया गया था, क्या असल में चरितार्थ होते दिख रहा है? आज इस KISANANDOLAN में आप लोग किसान आंदोलनरत हैं, तो क्या वो चरितार्थ होते दिख रहा है चीज़?
नहीं, देखिए, जय जवान जय किसान का जो नारा है, आज तो किसान उसको बचाने के लिए संघर्ष कर रहा है। वर्तमान जो सरकार है, ये जय जवान जय किसान का नारा हमेशा बुलंद रहे। आपको मैं ध्यान दिला दूं कि दो अक्टूबर दो हज़ार अट्ठारह को यहाँ पे इसी जगह जहाँ हम बैठे हैं किसान क्रांति यात्रा पहुँची थी और वो किसान क्रांति यात्रा महात्मा गांधी जी की समाधि तक जाना चाहती थी, लेकिन जैसे ही वो यहाँ पे पहुँची तो वर्तमान सरकार ने जो है पुलिस से गोलियाँ चलवाई, आंसू गैस के गोले लगवाए। तो अहिंसा के दिवस पर आज वह विश्व अहिंसा दिवस भी है। अहिंसा के दिवस पर सरकार ने किसानों के साथ जो हिंसा की थी, तो ऐसे जय जवान और जय किसान कैसे चरितार्थ हो सकता है?
तो इसे चरितार्थ करने के लिए किसान और क्या करने जा रही है? कहीं ना कहीं किसानों का तो ये मानना है कि हम तो इस, इस अपने हक को हम लेकर रहेंगे। जिस प्रकार से किसान धरना कर रही है, जिस प्रकार से किसान अड़े हुए हैं, जिस प्रकार से किसान कृत संकल्पित हैं, तो क्या, क्या, क्या माना जाए कि जो गाजीपुर बॉर्डर पे किसान हैं या पूरे देश में जो समर्थन मिल रहा है आपको किसानों के तरफ से अलग-अलग क्षेत्रों से, तो क्या आप अपने वादों का, अपने, अपना जो आपका हक है उसे लेकर रहेंगे?
नहीं, देखिए, किसानों ने तो जय जवान जय किसान का नारा जो है लाल बहादुर शास्त्री जी ने जब नारा दिया तब उस समय दिया था जब देश में खाद्य सुरक्षा नहीं थी, हमको अनाज बाहर से मंगाना पड़ता था। शास्त्री जी ने कहा था कि देखिए, देश के निवासियों में बाहर भीख नहीं मांग सकता, चाहे आप एक टाइम का भोजन करें, लेकिन अब हम बाहर से आयात नहीं करेंगे। इसमें बड़ी शर्मिंदगी होती है। तो उन्होंने कहा था, जय जवान जय किसान, मेरे देश का जवान और किसान देश की सीमा की सुरक्षा में लगा हुआ है और किसानों से मेरा आह्वान है कि देश की खाद्य सुरक्षा को मजबूत करें। तो लाल बहादुर शास्त्री जी के उस एक नारे पर देश के किसान ने जो है उस खाद्य सुरक्षा की अभेद दीवार को तोड़ते हुए देश के भंडार भर दिए और उसका नतीजा है कि देश में किसान आत्महत्या कर रहा है। देश के किसान ने तो प्रधानमंत्री जी की बात को मानते हुए इस देश में खाद्य संप्रभुता के को स्थापित किया और देश के गोदामों को भर दिया, लेकिन उस गोदामों को भरने वाले के बच्चे भूखे पेट सोए, ये किसी को भी बर्दाश्त नहीं होना चाहिए। और वही स्थिति आज है कि कर्ज के भार में बढ़ता हुआ किसान आत्महत्या कर रहा है, मौत को गले लगा रहा है। ये बड़े दुख का विषय है। और आज उसी किसान को जिसने इस देश की खाद्य सुरक्षा को मजबूत किया, अपनी ज़मीन और अपनी फसल और नस्ल को बचाने के लिए दस महीने से आंदोलन करना पड़ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि देश की सरकार है ना किसान का सम्मान करती, ना जवान का सम्मान करती। और आज से हम एक नया नारा यहाँ पे दिया गया है इस आंदोलन से, जय जवान जय किसान जय आंदोलन। अगर देश में आंदोलन नहीं होगा तो किसी के भी हित सुरक्षित नहीं रह सकते, ये भी हमारा मानना है।
जो जय आंदोलन की बात कर रहे हैं आप, आज महात्मा गांधी का भी जन्म दिवस है 2 अक्टूबर, और तो महात्मा गांधी ने कई तरीके के आंदोलन देश के सामने रखे। हम उनके सत्या सत्याग्रह के जो तरीके थे, जिस प्रकार से वो अपने बातों को मनवाने का उनके पास जो तरीका था, तो कहीं ना कहीं आप लोग भी किसान जो आज यहाँ धरना दे रहे हैं और जिस प्रकार से 10 महीनों से लगातार यहाँ आप लोग डिगे हुए हैं, तो मतलब महात्मा गांधी को आप किस प्रकार से आज याद कर रहे हैं, आज किसान किस प्रकार से महात्मा गांधी को याद कर रहा है?
नहीं, देखिए, आज महात्मा गांधी के बताए हुए रास्ते पे दस महीने से किसान दिल्ली की दहलीज पर बैठा है। ये महात्मा गांधी का दिखा हुआ रास्ता है कि आंदोलन एक दिन चले, दस साल चले, लेकिन आपको अपने मांगों के लिए संघर्ष करना चाहिए। अगर ऐसा ना होता तो आज तो किसान दिल्ली में घुसता या कुछ भी करता, लेकिन हमारे आंदोलन में हिंसा नहीं है, तो इसलिए हम उसी के रास्ते पर, गांधी जी के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए इस आंदोलन को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं। लेकिन सरकार इस गलतफहमी में ना रहे कि ये गांधीवादी लोग हैं, हम गांधीवादी भी हैं और हम भगत सिंह के वंशज भी हैं, तो सरकार को दोनों बातों का ध्यान रखना पड़ेगा।
तो भगत सिंह के वंशज भी हैं, यानी सरकार को किसानों के कड़े कदमों के लिए भी तैयार रहने की ज़रूरत है। मतलब आप हिंसा पर भी उतर सकते हैं क्या?
नहीं, हिंसा किसी आंदोलन का समाधान नहीं होता, लेकिन हम वो नहीं है कि आप एक मारोगे तो हम कहेंगे कि दूसरा मारो।
अत्याचार को बर्दाश्त भी नहीं करेंगे, हम हिंसा नहीं करेंगे।
पर भगत सिंह तो हिंसा का समर्थन करते थे कि नहीं, देश की आज़ादी हम हिंसा से ही लेकर रहेंगे। महात्मा गांधी कहते थे कि हम अहिंसा के पुजारी हैं, लेकिन भगत सिंह कहते थे कि नहीं, हिंसा जरूरी है। तो क्या भगत सिंह के आप वंशज हैं, तो क्या आप उनको उस चीज़ को भी सपोर्ट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं आप भी कहीं ना कहीं समर्थन दे रहे हैं कि हम भी हिंसा करेंगे अगर हम हमारे मांगों को पूरा नहीं किया गया तो?
देखिए, भगत सिंह जी ने कभी हिंसा का समर्थन नहीं किया, उनको पढ़ना चाहिए। असेंबली में जो बम फेंकने की घटना थी वो केवल ध्यान आकर्षण के लिए थी और कहीं भी एक व्यक्ति की जान उनके आंदोलन में नहीं गई।
सांकेतिक था,
उन्होंने अपनी जान को कुर्बान किया है। ये किसान भी वही है कि ये इस देश की नस्ल और फसल बचाने के लिए 700 किसान शहादत दे चुके हैं, लेकिन किसी भी एक भी कर्मचारी, हुक्मरान या किसी भी सरकारी व्यक्ति को नुकसान नहीं पहुंचा होगा किसानों की हिंसा के द्वारा। ये हमने करके दिखाया।
पर 26 जनवरी को तो कुछ और दिखा था।
छब्बीस जनवरी को सरकार जनित हिंसा थी, उसमें घुसाए गए थे पब्लिक के लोग, आरएसएस के लोग, सब कुछ उनका एजेंडा था। किसानों के जो तय रूट थे उनको उस पर रास्ते को रोका गया और दूसरे रास्ते पर डाला गया। ये सरकार का षड्यंत्र था, इसको बेकनाब बेनकाब करना चाहिए।
धर्मेंद्र जी, 10 महीने पूरे हो गए हैं, क्या लगता है अभी और कितना दिन चलेगा?
नहीं देखिए, आंदोलन मैंने यही कहा है कि दस महीने चले या दस साल, उससे फर्क नहीं पड़ता। किसान आया है तो अपना हक लेके जाएगा।
मतलब हक लेकर रहेंगे। तो ये हमारे साथ धर्मेंद्र जी थे, राष्ट्रीय प्रवक्ता। आप हमारे से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Camraman अजीत कुमार के साथ मैं पुरुषोत्तम कुमार, GLCC news के लिए।